कोरोना के इस भयावह दौर में जो वेंटिलेटर्स उत्तर प्रदेश भेजे गए, खासकर पीएम केयर फंड के द्वारा, कई ऐसे जिले हैं जहां पर ये वेंटिलेटर्स या तो यूं ही धूल फांकते रहे या फिर कई जगहों पर टेक्नीशियन नहीं मिलने की वजह से इसका इस्तेमाल भी नहीं हो पाया। उत्तर प्रदेश के कई जिलों से ऐसी रिपोर्ट आई। इस वक्त हमारे साथ Jai pratap singh हैं, जो कि उत्तर प्रदेश के चिकित्सा मंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं। सर, ये बताइए कि वेंटिलेटर्स आए, लगातार आए, लेकिन कई जिले के अस्पतालों में हमने देखा या तो वो यूं ही पड़े रहे, आज भी कई जगह पड़े हैं, या फिर अगर लगे भी तो उनको चलाने वाला कोई नहीं है।
पिछले साल जितने वेंटिलेटर्स हमको पीएम केयर फंड से मिला, सीएसआर बजट से मिला कहीं से, या हम लोग ने अपने लगाए, ये लगभग हमारे पास उसकी समीक्षा जब हमने इस साल जब किया है तो ग्यारह सौ चौरानवे हमारे इस समय चल रहे हैं, जहां हमने पिछले साल ही एनेस्थेटिक को वहां पोस्टिंग किया था, आवश्यकता अनुसार टेक्नीशियंस को हम लोग ने रिक्रूट किया था और इस तरह हमने चलाना शुरू कर दिया ग्यारह सौ चौरानवे। उसमें एक सौ अट्ठासी खराब थे, ये मैं एक सप्ताह पहले का मैं बता रहा हूँ। एक सौ अट्ठासी खराब थे, जिसके लिए उस कंपनी, बेल कंपनी और एक और कंपनी है, दोनों के टेक्नीशियन आके लगभग सब, मुझे लगता है कि उसमें अधिकांश सब ठीक भी हो गए होंगे। तीसरा एक सौ पच्चीस ऐसे थे जो अनयूज थे, जो पड़े हुए थे। अब हमने ये सुनिश्चित कर दिया कि जितने भी एनेस्थेटिक हमारे पास वर्तमान में हैं विभाग में, उनका डिस्ट्रीब्यूशन हमने हर जनपद में या मंडलीय स्तर पर कर दिया, जिससे वो जाके हमारे टेक्नीशियंस जिनको हमने रिक्रूटमेंट किया हुआ है और, और भी कर रहे हैं, इन सब को मिला के उनका ट्रेनिंग सुनिश्चित करना और उसको क्रियाशील करना, ये पिछले पाँच छः दिन से हमारा चल भी रहा है ये कार्यक्रम। यहाँ के दोनों महानिदेशक, एक परिवार कल्याण वाले हैं और एक स्वास्थ्य सेवाएं वाले, दोनों क्योंकि एनेस्थेटिक रह चुके हैं, दोनों का अच्छा अनुभव भी है, तो उनके माध्यम से भी हमने टीम गठित करके सीधा जूम के माध्यम से टेक्नीशियंस को जहां आवश्यकता पड़े या इवन हमारे एनेस्थेटिक जो यंग है, जो अभी बहुत सारी चीज़ें नहीं जानते हैं, इन मशीनों को चलाने के लिए उनका भी हम वो करा रहे हैं। साथ में मेडिकल कॉलेजेस को भी जोड़ दिया है। मेडिकल कॉलेज जहां क्रियाशील है, जो अच्छे चल रहे हैं, उनके पास एनेस्थेटिक है, तो उनके माध्यम से उस जनपद के अंदर अगर आवश्यकता है तो वहाँ भी हमने ट्रेनिंग प्रशिक्षण शुरू कर दिया, ताकि वो सब पूरी तरह से क्रियाशील हो जाए और टेक्नीशियन हमारे लगातार चलते रहे, ये हमने सुनिश्चित किया है।
सर, ये तो आपने पिछले एक हफ्ते में समीक्षा की है तब ये इन तमाम चीज़ों को किया है, लेकिन जब कोरोना का भयावह दौर था, ऐसी स्थिति में अगर ये वेंटिलेटर्स यूं ही अनयूज्ड पड़े रहे तो आपको लगता नहीं है कि आपके विभाग की कहीं ना कहीं विफलता है कि एक सौ बीस से ज़्यादा वेंटिलेटर पड़े रहे, उनका इस्तेमाल नहीं हुआ और लोग वेंटिलेटर के लिए लोगों की जान चली गई?
देखिए, इसमें एक चीज़ आपको समझना चाहिए कि एक तो स्वास्थ्य विभाग और एक चिकित्सा शिक्षा विभाग, दो अलग अलग चीज़ें। हमारा नॉर्मली हमारे एल सरकार कह रहे हैं, जो मेडिकल कॉलेज होते हैं वो सुपर स्पेशलिटी कहलाते हैं, उनके यहाँ एल थ्री की व्यवस्था बराबर कायम रहता है, उनके यहाँ वेंटिलेटर हमेशा रहता है, उनमें एडिंग करते हैं या जैसे भी करते हैं वो चलते रहता है।
है तो सरकार के ही अंग से दोनों।
पिछले बार में जब उसकी आवश्यकता आई थी तो हमारे हेल्थ सर्विसेज में जिला स्तर पर हमको भी दिया गया था। उस समय भी हमारे पास एनेस्थेटिक की कमी थी, हमने सबको मैनेज करके उनमें से कुछ चलाया हमने। और उस समय अगर आपको याद होगा कि इतने ज़्यादा वेंटिलेटर्स की आवश्यकता नहीं पड़ी थी उस समय, तो उस समय की जो कोरोना वायरस का जो वो था इन्फेक्शन था वो दूसरे रूप में था। आज एकाएक जो इन्फेक्शन फैला है और ये सीधा हमारे लंग्स में फेफड़े में संक्रमण करके और सीधा मरीज को इफेक्ट कर रहा है, तो उसके लिए हमको आवश्यकता थी और हमने उसको तैयारी तो कर लिया था। ऐसा नहीं कि सबके सब ऐसे बंद पड़े हुए थे, हर एक जनपद में कुछ न कुछ चल रहे थे। जो बंद पड़े थे उनको हमने फिर खुलवा के उनका ट्रेनिंग कराया। ये सही बात है कि एक हफ्ते के अंदर हमने उसको तेजी कराया, मगर इसके पहले जितना हमारे थे ग्यारह सौ चौरानवे तो हमारे चल ही रहे थे हमारे अन्य विभिन्न जनपदों में, और वो चलने के बाद वहाँ पर जितना भी मैक्सिमम ट्रीटमेंट हो सकता था उनके द्वारा हम करते थे। उसके बाद नेक्स्ट लेवल एल थ्री का जो लेवल होता था उनके नज़दीक के मेडिकल कॉलेजेस या जहाँ भी आवश्यकता पड़ता था वहाँ हम उनको ट्रांसफ़र कर देते थे पेशेंट को।
सर सवाल सर सवाल तो यही उठ रहा है कि जब सबसे ज़्यादा इसकी ज़रूरत थी, जिस वक्त पीक पर कोरोना था, उस दौरान ये जो वेंटिलेटर हैं ये मेडिकल कॉलेज में या अस्पतालों में यूँ ही पड़े रहे और इसका इस्तेमाल नहीं हो पाया। मीडिया ने जब इसे उठाया तब सरकार अब इसको जा, अब इसमें जा कर के कार्रवाई कर रही।
नहीं, हमने आपसे फिर भी बोला कि एल थ्री जो मेडिकल कॉलेज है उसमें वैसा नहीं पड़ा रहता है। नॉर्मली अगर कोविड नहीं होता तो वहाँ पेशेंट्स भी हमेशा वेंटिलेटर पर चलते हैं। तो पिछले बार भी हम लोगों ने वेंटिलेटर एल थ्री की व्यवस्था मेडिकल एजुकेशन में बढ़ा दिया था। हमारे यहाँ जो आए थे उसको हमने डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में स्थापित किया था, वहाँ पर उसका पूरा सुनिश्चित कर दिया था। अगर आपको याद होगा तो गोंडा में एक एम सी एच विंग था हमारा, जिसमें टाटा ने और बिल गेट बिल मेलिंडा गेट्स के फाउंडेशन ने काफ़ी मदद किया था। वहाँ भी वेंटिलेटर चला के उस, उस कोरोना के समय में भी वो संचालित था और आज भी संचालित है। तो इस तरह करके ग्यारह
सर गोंडा सर गोंडा से याद आया, गोंडा में 19 वेंटिलेटर थे और वो वो लगे हुए थे लेकिन उनके पास कोई टेक्नीशियन नहीं था।
हाँ
इधर आठ दस दिन पहले उसे शुरू किया गया है।
नहीं, उस समय भी टेक्नीशियन था, हम लोग तो खुद ही गए थे वहाँ पर, मुख्यमंत्री गए थे उसका उद्घाटन करने के लिए, उसको शुभारंभ करने के लिए। तो उस समय भी टेक्नीशियन हमने पोस्ट कर दिए थे। वहाँ से संबंधित एनेस्थेटिक बाराबंकी से भी आए थे, मुझे याद है कई जनपदों से आए थे वहाँ पर, और उनको पोस्टिंग कर दिया था, वहाँ प्रारंभ भी हो गया था, पेशेंट भी आना शुरू हो गए थे। मगर वो उस समय हुआ था कि लास्ट में जब वो कोरोना वायरस का थोड़ा सा संक्रमण कम हुआ तो धीरे धीरे करके उसका इस्तेमाल नहीं हुआ बाद में।
सर आपको लगता नहीं कोऑर्डिनेशन की कमी रही या फिर कुछ ऐसी बात रही जिसकी वजह से इतने वेंटिलेटर्स पड़े रह गए जब इस्तेमाल होना चाहिए था?
देखिए, कोऑर्डिनेशन हम नहीं कहेंगे, ये संक्रमण आने के बाद एक तेजी बढ़ी। इस बार की संक्रमण आने के बाद ये तेजी जल्दी से बढ़ी और हमने उन सभी चीज़ को देखना शुरू किया जिसके आवश्यकता पड़ती है इस तरह का बीमारी में। तो उसमें ज़रूर थोड़ा सा टाइम लगा, जो खराब पड़े हुए हमारे जो वेंटिलेटर थे उसके लिए टेक्नीशियन बाहर से बुलाने के लिए उसमें टाइम लगा। हमारे एनेस्थेटिक जो पोस्ट कर रहे थे, रिक्रूटमेंट किए हुए हमारे टेक्नीशियन, उनको हमको जूम पर कराना पड़ा, तो थोड़ा समय लगा, मगर उसको हमने प्रारंभ कर दिया था।
सर, आज भी जैसे कल मैं कानपुर गया था, कानपुर का कांसीराम अस्पताल है, उसमें अभी भी छः वेंटिलेटर ऐसे ही पड़े हैं। यहाँ तक कि हैलेट अस्पताल में भी वेंटिलेटर्स अभी पूरे के पूरे इस्तेमाल नहीं हुए।
नहीं, हेलेट में तो खराब पड़े हुए थे, उनका एक उपयोग खत्म हो गया था। मैं पाँच महीना छः महीना पहले ही गया था या पिछले साल गया था, उसमें तो नए वेंटिलेटर्स के लिए हमने आदेश कर दिया था कि वहाँ नए वेंटिलेटर लगे, क्योंकि बोल रहे थे कि अब ये चलेंगे नहीं। और काशीराम में तो चलाने के लिए कहा भी गया था, वहाँ टेक्नीशियन भी है और एनेस्थेटिक भी है वहाँ।
वहाँ तो छः अभी तक पड़े हैं।
अब उसको मैं दिखवा लेता हूँ, और हम लोग की तरफ से तो कहा गया था, हम दिखवा लेंगे उसको।
तो हमारे साथ थे स्वास्थ्य मंत्री Jai pratap singh. साफ कह रहे हैं कि जब कोरोना का भयावह दौर था, उस दौर में सरकार ने तेजी लाई है अपने काम में और जितने भी ये वेंटिलेटर्स हैं अब उसका इस्तेमाल धीरे धीरे शुरू हो रहा है। कुमार अभिषेक, लखनऊ।